हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। मैं मैनेज जंघेल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल LAKSHYA ACADEMY में। चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम करके तैयारी कर रहे हो दोस्तों, UPSC, CGPSC, SSC, railway, banking या फिर ऑल अदर गवर्नमेंट एग्जाम, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सो प्लीज ध्यान से देखिएगा। आज हम कवर करने वाले हैं दोस्तों छत्तीसगढ़ एसआई के एग्जाम के लिए होने वाले GROUP D या फिर NTPC CBT-2 के एग्जाम जो होने वाले हैं दोस्तों, उसके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है भारत के प्रमुख दर्रे, पर्वत और पठार। जो दर्रे से रिलेटेड है दोस्तों, इससे कोई भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में देखने को मिलते हैं, पर्वत पठार से रिलेटेड भी एग्जाम में देखने को मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है यार, इनमें से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए दोस्तों चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है? बिल्कुल याद रखिए काराकोरम दर्रा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा कहाँ है दोस्तों? काराकोरम दर्रा है, लद्दाख में स्थित है। इसकी ऊंचाई है 5664 मीटर, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डेटा याद रखिएगा। बनिहाल दर्रा किस दर्रे अंतर्गत आता है दोस्तों? आपको पता होना चाहिए, बनिहाल दर्रा पीर पंजाल श्रेणी के अंतर्गत आता है दोस्तों। ये भी कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है। जवाहर सुरंग किस दर्रे से होकर गुजरती है? बिल्कुल याद रखिए, बनिहाल दर्रे से होकर गुजरती है। जवाहर सुरंग दोस्तों बहुत बड़ा टनल है, एक तरह से india का सबसे बड़ा टनल है दोस्तों, याद रखिए। railway टनल है ये भी, बनिहाल दर्रा में स्थित है, बिल्कुल याद रखिए। कारगिल और लेह को श्रीनगर से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? बिल्कुल याद रखिए, जोजिला दर्रा दोस्तों, ये कारगिल और लेह को श्रीनगर से जोड़ता है, बिल्कुल याद रखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है यार, दर्रे से जो रिलेटेड क्वेश्चन है सीधे एग्जाम में पूछे जाते हैं। कारगिल और लेह की बात यहाँ पे की गई है। रोहतांग दर्रा किस प्रदेश में स्थित है? बिल्कुल याद रखिए, हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रा स्थित है दोस्तों। ठीक है, कंट्री याद रखिए। ठीक है दोस्तों, अगर कंट्री के अंदर तो स्टेट याद रखिए। ठीक है दोस्तों, कंट्री से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो कंट्री, स्टेट से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल स्टेट याद रखिए। कौन सा दर्रा किस स्टेट में है, मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है और कई बार बनता है, हर एक बार यही क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। किस दर्रे को सतलज नदी का प्रवेश द्वार कहा जाता है? बिल्कुल याद रखिए, सतलज नदी के प्रवेश द्वार की बात की गई है दोस्तों, शिपकिला दर्रा को कहा जाता है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी याद रखिए, आपको ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में बन सकते हैं दोस्तों। भारत का दूसरा सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? कौन सा दर्रा है? थालांग, थांगला दर्रा। बिल्कुल याद है, काराकोरम अगर सबसे ऊंचा है दोस्तों तो दूसरा सबसे ऊंचा कौन सा है? थांगला दर्रा। ये भी कहाँ है? सिक्किम में स्थित है दोस्तों, बिल्कुल याद रखिए। बोमडीला दर्रा कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, याद रखिएगा। बुर्जी दर्रा किसको किससे जोड़ता है? बिल्कुल याद रखिए, कश्मीर घाटी को लद्दाख से जोड़ता है दोस्तों बुर्जिल दर्रा। बुर्जिल दर्रा कहाँ है दोस्तों? कश्मीर में स्थित है, देख लीजिएगा आप।
मानसरोवर की यात्रा के लिए किस दर्रे से होकर गुजरना पड़ता है? बिल्कुल याद रखिए लिपुलेख दर्रे से गुजरना पड़ता है दोस्तों। लिपुलेख दर्रा कहाँ है? उत्तराखंड में स्थित है। बिल्कुल याद रखिए कहाँ है दोस्तों? उत्तराखंड में स्थित है लिपुलेख दर्रा। इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल स्टेट का नाम याद रखिए, कौन सा दर्रा किस स्टेट में है दोस्तों। मैक्सिमम टाइम यही क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नीति एवं माना दर्रा किस प्रदेश में स्थित है? ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है यार, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, याद रखिए उत्तराखंड में स्थित है। ठीक है दोस्तों, नीति माना के अलावा लिपुलेख, मैं तीन दर्रा उत्तराखंड का आपको बता चुका हूं दोस्तों। नीति दर्रा, माना दर्रा, लिपुलेख दर्रा, तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। जेलेपला दर्रा कहाँ स्थित है दोस्तों? आपको याद रखना है सिक्किम को लहासा से जोड़ता है दोस्तों, और ये सिक्किम में ही स्थित है। जेलेपला दर्रा किसको किससे जोड़ता है? सिक्किम को लहासा से। नथुला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? जो भारत और चीन की सीमा पर स्थित है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी याद रखिए, सिक्किम राज्य में स्थित है दोस्तों नथुला दर्रा, और ये भारत और चीन की सीमा पर ही स्थित है। बिल्कुल याद रखें नथुला दर्रा कहाँ है दोस्तों? सिक्किम में। डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है नथुला दर्रा कहाँ है? सिक्किम में। बिल्कुल याद रखें, इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। आप चाहे आप GROUP D, चाहे NTPC CBT-2 की तैयारी करो, चाहे एसआई की, या फिर छत्तीसगढ़ लेवल की किसी भी एग्जाम की, बिल्कुल हाई लेवल का क्वेश्चन नहीं आता है दोस्तों, इसी लेवल का क्वेश्चन आता है और आपको इसी लेवल की तैयारी करनी है। बिल्कुल आई इस लेवल की पढ़ाई करने की कोई जरूरत नहीं है आपको, उस लेवल का पढ़ाई यार जिस लेवल का एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। कौन सा दर्रा नासिक को मुंबई से जोड़ता है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट दर्रा है, याद रखिए थालघाट दर्रा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। कौन सा दर्रा कोच्चि को चेन्नई से जोड़ता है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिए पालघाट दर्रा। कई बार एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यार, हर एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों। मैंने सेलेक्टेड क्वेश्चन ही लिए हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं दोस्तों और जो चर्चे में रहते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिए माउंट एवरेस्ट है दोस्तों। ये डेटा बिल्कुल याद रखिए, बहुत ज्यादा एमपी है, एग्जाम में डायरेक्ट डेटा उठाया जाता है दोस्तों, 8848 मीटर। बिल्कुल एग्जैक्ट डेटा ही याद रखिए, एग्जैक्ट डेटा एग्जाम में पूछा जाता है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों? Mount Everest. भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर मतलब भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों? याद रखिए गॉडविन ऑस्टिन, जिसे के टू भी बोला जाता है दोस्तों। ये पाक में है दोस्तों, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। और पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर यार अभी विवादित हिस्सा है, आप भी जानते हैं भारत पाकिस्तान में विवाद का हिस्सा पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर ही है दोस्तों। भारत में स्थित सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? बिल्कुल याद रखिए कंचनजंगा पर्वत, इसकी ऊंचाई है आठ हजार पाँच सौ अंठानवे मीटर। आप बोलोगे सर यहाँ पे भी भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर बोल रहे हैं, यहाँ भी पर्वत सर्वोच्च, ऐसा नहीं है दोस्तों। भारत का अगर क्वेश्चन आता है तो आप गॉडविन ऑस्टिन ही टिक कीजिएगा, लेकिन भारत में दोस्तों कंचनजंगा पर्वत है दोस्तों, जो कि सिक्किम में है, ये सबसे ऊंचा पर्वत है। विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत कंचनजंगा है दोस्तों, और विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट एवरेस्ट, सेकंड में गॉडविन ऑस्टिन, थर्ड में कंचनजंगा। लेकिन ये विश्व भारत का क्यों बोला हूं दोस्तों, क्योंकि अब यार अभी प्योर रूप से भारत में नहीं है, ये पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, जो कि अभी विवादित हिस्सा है। अगर भारत में पूछा जाए तो आप कंचनजंगा ही टिक कीजिएगा। भारत का क्वेश्चन आता है और ऑप्शन में अगर गॉडविन ऑस्टिन रहता है तो प्लीज यही टिक कीजिए, और ऑप्शन में नहीं रहता है दोस्तों तो आप कंचनजंगा टिक कीजिएगा। और ऐसा नहीं है कि आप इनमें से कोई लगा कर आ गए, इनमें से कोई लगाओगे गलत हो जाएगा दोस्तों। जो भी ऑप्शन है यार प्लीज टिक कर लेना। अरावली पर्वत का सर्वाधिक ऊंचा शिखर कौन सा है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिए गुरु शिखर। ये विश्व की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है दोस्तों। यहाँ पे दिया गया है ये क्वेश्चन भी, विश्व की सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? बिल्कुल याद रखिए अरावली पर्वत श्रृंखला। ये राजस्थान में आपको देखने को मिलेगी दोस्तों, देख लेना। यहीं से लूनी नदी निकलती है दोस्तों, बिल्कुल याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। भारत की सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है दोस्तों? याद रखिए शिवालिक पर्वत, ये भारत की सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है दोस्तों। हिमालय भी एक नवीन पर्वत श्रृंखला है दोस्तों, याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है यार इनमें से कौन सी नई पर्वत श्रृंखला है कौन सी नहीं है, तो याद रखिए हिमालय नवीन पर्वत श्रृंखला का ही भाग है। नेक्स्ट दोस्तों पश्चिमी घाट पर्वत को और किस नाम से जाना जाता है? बिल्कुल याद रखिए सह्याद्री पर्वत श्रेणी के नाम से जाना जाता है दोस्तों पश्चिमी घाट श्रृंखला को। दक्षिणी सह्याद्री के सबसे ऊंचे शिखर का क्या नाम है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिए कुद्रेमुख नाम है दोस्तों दक्षिणी सह्याद्री के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर का। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, बनता है यह क्वेश्चन। दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? बिल्कुल याद रखिए एनाईमुड़ी दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है दोस्तों। नीलगिरी पर्वतमाला का सर्वोच्च शिखर कौन सा है दोस्तों? डोडा बेटा कई बार एग्जाम में पूछा गया यार, मोस्ट टाइम पे टिक कर लीजिए, कई बार कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। धूपगढ़ चोटी किस पर्वतमाला का सर्वोच्च शिखर है? याद रखिए दोस्तों धूपगढ़ चोटी सतपुड़ा पर्वतमाला का सर्वोच्च शिखर है दोस्तों। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी याद रखिएगा। अंडमान निकोबार की सब, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिए अंडमान निकोबार की बात की गई है दोस्तों। ये क्या है हमारा यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, उसकी बात की गई है दोस्तों। यहाँ पे ये क्या है, भारत का एकमात्र क्या है दोस्तों, भारत का एकमात्र क्या है जागृत ज्वालामुखी है, याद रखिए, जहां से लगातार लावा निकल रहा है, भारत का एकमात्र दोस्तों। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक याद रखिए अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी का नाम है दोस्तों सैंडल पिक। ठीक है दोस्तों, किस पठार को उत्खात भूमि का प्रदेश कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बनता है एग्जाम में, याद रखिए। बुंदेलखंड का जो पठार है दोस्तों इसके उत्खात भूमि का प्रदेश कहा जाता है। देश का सर्वाधिक कोयला किस पठार से प्राप्त होता है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिए छोटा नागपुर का जो पठार है दोस्तों, यहाँ से देश का सर्वाधिक कोयला प्राप्त होता है दोस्तों। ये झारखंड के इलाके में है दोस्तों, झारखंड राज्य के आसपास के इलाके में, बिल्कुल याद रखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छोटा नागपुर का पठार का संबंध किस राज्य से है बोलते हैं दोस्तों, तो आप झारखंड टिक कीजिए। झारखंड का जो आसपास का इलाका है दोस्तों, वहाँ छोटा नागपुर का पठार पूरी तरह से विस्तृत है।
नर्मदा नदियां एवं विंध्याचल पर्वत के उत्तर पश्चिम में स्थित पठार को क्या कहते हैं दोस्तों? बिल्कुल याद रखिए, मालवा का पठार कहते हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में बनता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। ठीक है दोस्तों, थैंक यू मेरे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please like share and subscribe कर दीजिएगा और हाँ, अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा और बेल आइकन पर हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। एंड हाँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यार, क्योंकि आपके लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम और ज़्यादा बेहतर करने का प्रयास करते हैं। तो ठीक है दोस्तों, थैंक यू।